आप काफ़ी टाइम से सुन रहे हो कि एंड्रॉयड 13 आने वाला है हमारे miui के अपडेट के साथ। और भाई यहाँ पे फाइनली हमारे फर्स्ट बैच के लिए एंड्रॉयड 13 का टेस्टिंग शुरू हो चुका है, वो भी ग्लोबल के अंदर। जी हाँ, ग्लोबल के अंदर, ना कि चाइना का। चाइना का तो पहले से चल रहा है और कुछ डिवाइसेस को मिल भी गया है, लेकिन ग्लोबल में स्टार्ट हो गया। और कौन कौन से वो डिवाइसेज होंगे जिनको भाई सबसे पहले Android 13 plus miui 14 या miui 13 का अपडेट मिलेगा, चलिए आज के वीडियो में फाइंड आउट करते हैं। वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, तो यार लाइक कर देना और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। और आप कमेंट करके बताना कि आपके पास कौन सा डिवाइस है, रेडमी, MI या पोको का। तो यहाँ पे एक आर्टिकल आप देख सकते हो जहाँ पे लिखा गया है Xiaomi Android 13 based MIUI update, MIUI test are started, जो कि 3 अक्टूबर का लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन है। और इसमें टोटल 9 डिवाइस को सिलेक्ट किया गया है, जिसमें सबसे पहले यार टेस्टिंग होने वाली है और उनके अपडेट रोल आउट किए जाएंगे और धीरे धीरे बाकी डिवाइस के भी ऐड होने शुरू होंगे। तो यहाँ पे अगर इन 9 डिवाइस के नाम की बात करें, कौन कौन से 9 डिवाइस है, और आप कमेंट करके बताना कि ये डिवाइस आपके पास है या फिर कौन सा है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको दिखाई देता है Xiaomi का 11T, Poco F3 GT, Xiaomi Pad 5, Mi 11 Lite, Redmi Note 10 Pro, Redmi Note 10s, Poco M5, Redmi Note 8 2021 edition, Redmi का 10 5G और यहाँ पे Redmi Note 11 E और R। ये जो टोटल डिवाइसेज है ना, इनके लिए भाई इंटरनली टेस्टिंग शुरू हो गई है, काम चालू हो चुका है। Android 13 प्लस MIUI जो कि 13 भी हो सकता है और 14 भी हो सकता है, ये आने वाले टाइम में ही कंफर्म होगा। लेकिन हाँ, एंड्रॉयड 13 का MIUI यहाँ पे चालू हो चुका है, ये कंफर्म यहाँ पे हो चुका है। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि अपडेट जो आता है ना, वो आपको ओल्डर miui version पे ही देखने को मिल जाता है एंड्रॉयड का। जैसे कि अभी जितने भी नए डिवाइसेज लॉन्च हो रहे हैं जो कि miui 13 के साथ तो आ रहे हैं, बट वहाँ पे आपको एंड्रॉयड 11 देखने को मिलता है, जबकि मोस्टली डिवाइसेज को Android 12 plus miui 13 मिल रहा है। तो सेम कंडीशन यहाँ पे भी हो सकती है कि कुछ पुराने डिवाइसेज को आपको डायरेक्टली जो miui दो की 14 देखने को मिल जाए और 13 आपका बाद में आए, या कुछ डिवाइस के लिए miui 13 पहले आ जाए और miui 14 बाद में आए, या कुछ डिवाइसेज को दोनों एक साथ देखने को मिले। तो ये टाइम के अनुसार चेंज होता रहता है और ये इंटरनल टेस्टिंग के ऊपर डिपेंड करता है कि इंटरनल टेस्टिंग कितनी जल्दी कंप्लीट हो रही है और भाई कुछ इशू तो नहीं ना आ रहे हैं, उसी के ऊपर ये चीज़ें जो फिक्स होती है। और इससे रिलेटेड मैंने एक वीडियो बनाया है जो कि आपको जल्दी देखने को मिल जाएगा आज या नेक्स्ट डे, जिसमें मैंने अच्छे से एक्सप्लेन किया कि किसी भी डिवाइस के अंदर डिफेक्टिव पीस हमें क्यों देखने को मिलता है, उसके अपडेट इतने डिले क्यों हो जाते हैं और कोई भी अपडेट आता है उसे रोल बैक क्यों किया जाता है, तो उसे चेक कर लेना, आपको बहुत अच्छे तरीके से मैंने समझाया है। इसके बाद अगर इंटरनल टेस्टिंग के कोड की बात करें ना कि भाई कौन कौन से डिवाइसेज के लिए एक्चुअली में स्टार्ट हुआ है, तो आप यहाँ पे देखोगे कि यहाँ पे आपको कोड देखने को मिलता है, वो है रॉक। तो जो रॉक डिवाइस का कोड नेम है ना, उसके लिए टेस्टिंग यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है। साथ ही यहाँ पे स्वीट आपको देखने को मिलता है, जो कि ये है जो हमारे रेडमी के नोट 10 प्रो डिवाइस के लिए है।
और यहाँ पे आपको देखने को मिलता है कॉर्बेट, और यहाँ पे आपको एक और देखने को मिलता है रोजमेरी, और यहाँ पे आपको फिर से देखने को मिलता है बेलोबा। तो यहाँ पे कई सारे ऐसे डिवाइस के कोड यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं और साथ साथ इसका जो नंबर वर्जन दिखाई दे रहा है जिसका एंड्रॉइड 13 का यहाँ पे टेस्टिंग है जो चालू हो चुका है, जो कि यहाँ पे लास्ट में 22.1.0 दिखाई दे रहा है ना। तो जब भी कोई अपडेट टेस्टिंग में जाता है तो उसे एक बीटा टेस्टर के रूप में टेस्ट किया जाता है, जो कि चाइना में वीकली अपडेट आता है ना, वैसे ही ग्लोबल का भी वीकली अपडेट टेस्टिंग चलता है, लेकिन वो बाहर निकल के नहीं आता। एक टाइम पहले हमें देखने को मिलता था वीकली ग्लोबल का अपडेट और चाइना का अपडेट, तो ग्लोबल का बंद कर दिया गया है और चाइना का चालू है। तो यहाँ पे ये आपको वही वीकली वाला है जो नंबर देखने को मिल रहा है, जब ये फाइनली रोल आउट किया जाएगा ना तो इसे रीनेम करके स्टेबल बना दिया जाएगा। लेकिन यहाँ पे आप देखोगे कि 13 लिखा हुआ है, जो कि हमारा एंड्रॉयड 13 को यहाँ पे इंडिकेट करता है। तो इन सभी डिवाइसेज को जल्द ही टेस्टिंग कंप्लीट होते ही Android 13 plus miui 14 या miui 13 का अपडेट मिलेगा। और हाँ, यहाँ पे इंटरनली हमारे दो और डिवाइस की है जो टेस्टिंग चालू हो रखी है, बट ये चाइना के अंदर है, तो जल्द ही ग्लोबल में देखने को मिलेगा, जहाँ पे आपको एक मंच का कोड नेम देखने को मिलता है। और ये जो मंच है ये हमारे ग्लोबल में पोको एफ फोर के नाम से अवेलेबल है। तो ग्लोबल में भी इसकी टेस्टिंग आपको जल्दी देखने को मिलेगी, क्योंकि चाइना में जब जो कुछ रिलीज हो जाता है उसे ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इंडिया में आने में या ग्लोबल में आने में। तो इसके साथ एक और डिवाइस का नेम है, इसे भी भाई अपडेट मिलेगा। तो 9 डिवाइस उधर थे और 2 डिवाइस इधर आ चुके हैं, बट ये अभी फिलहाल चाइना का है, ये ग्लोबल का नहीं है। और वो जो 9 डिवाइस मैंने आपको दिखाया वो ग्लोबल का है। तो उसके साथ साथ इनका भी अपडेट मिल सकता है, लेकिन ये आने वाले टाइम में ही पता चलेगा। लेकिन अगर आप सोच रहे हो कि भाई डायरेक्टली अब यही अपडेट आएंगे क्या, या अभी रिसेंटली अपडेट आने हैं miui 13 के, वो आएंगे या नहीं? हाँ वो आएंगे, आपको रेगुलर सिक्योरिटी पैच के अपडेट मिलते रहेंगे जिस तरीके से मिलता है। कुछ के डिले भी होंगे, जैसे कि कुछ चीज़ों के डिले हो रही है अभी ऑलरेडी, जो कि हमारा रेडमी का Note 11, Poco M two, Poco M two Pro वगैरह है, तो डिले भी हो सकता है और आपको सिक्योरिटी पैच का अपडेट भी मिल सकता है। लेकिन इसका इंटरनली टेस्टिंग चालू हो चुका है, जो कि जब ग्लोबल में भाई 14 लॉन्च किया जाएगा ना, तो इन सभी को उसी टाइम है जो रोल आउट प्रोवाइड किया जाएगा। और कोई भी अगर अपडेट लिंक निकल के बाहर आता है, लीक होता है, तो मैं कोशिश करूंगा कि उसके ऊपर आपके लिए वीडियो लेके आऊँ, फ्लैश करके पूरा दिखाऊं कि क्या कुछ हमें देखने को मिल रहा है। ऐसे ऑलरेडी मैंने miui 14 से रिलेटेड आपको वीडियो प्रोवाइड कर दिया है कि कौन कौन से फीचर्स मिलेंगे, हैंड्स ऑन टाइप का रिव्यू दिया है, उसे आप चाहो तो चेक कर सकते हो, जिससे आपको एक लगभग आइडिया मिल जाएगा। तो भाई ये वीडियो अगर आपको पसंद आया, ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगा तो यार लाइक कर देना, और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर देना। और Xiaomi को भाई अपने Redmi के Note 8 सीरीज से बहुत ही ज़्यादा प्यार है, क्योंकि कोई डिवाइस का नाम मेंशन हो या नहीं, Redmi का Note 8 जरूर मेंशन होता है, जो कि 2021 एडिशन है। लेकिन ये जो Note 8 का है ना, इसका ये लास्ट अपडेट होने वाला है एंड्रॉयड 13 का, इसके बाद इसे अपडेट मिलना बंद हो जाएगा, क्योंकि हर डिवाइस का एक यहाँ पे लाइफ साइकिल होता है अपडेट प्रोवाइड करने का, किसी का 2 ईयर का, किसी का 3 ईयर का। तो उसी के अनुसार यहाँ पे फॉलो किए जाते हैं अपडेट के रूल एंड रेगुलेशन, और उसी के हिसाब से आपको अपडेट मिलता है, चाहे वो लेट हो या फिर टाइम पे हो। लेकिन हाँ, वो ख़त्म हो जाने के बाद अपडेट है जो आना बंद हो जाता है। तो यही सब कुछ था, ठीक है, बाय।